Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ सभी लोग ठीक ठाक होंगे और नया साल खुशियों से मनाया होगा। कैसा है आप लोगों का नया साल, बताइएगा ज़रूर। तो चलिए, कल का जो आधा वीडियो बचा था आज मैं बना रही हूँ उस वीडियो को। एक्चुअल में कल जो कैरेट का हलवा बनाया था उसी दिन ये भी बनाए थे, लेकिन एक ही दम डालने से वीडियो बड़ा हो जाएगा, आप फिर बोर हो जाएंगे, इसलिए मैं दो पार्ट में बना रही हूँ। पहले यहाँ मैं Methe Chaman बना रही हूँ। Methe Chaman के लिए एक जार में टमाटर, जिंजर, गार्लिक, ग्रीन चिली लेके पेस्ट बना लेंगे। और दूसरी तरफ एक बाउल में गर्म पानी लेके उसके अंदर थोड़ा सा चीनी और नमक डालेंगे। उसके बाद मेथी के पत्ते डाल देंगे और उसी गैस पे तो एक छोटा सा बाउल रख के पानी डालेंगे। पानी के अंदर एक मुट्ठी भर काजू और वाटरमेलन के सीड्स डाल देंगे। उसे पाँच मिनट के लिए उबाल लेंगे। फिर से एक कढ़ाई रख के कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल, जीरा, दो इलायची, एक तेज़पत्ता डाल देंगे। जब जीरा तड़कने लगे तो ऑनियंस डाल देंगे। ऑनियन को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। इसके बाद जो हम लोग टमाटर का पेस्ट बना के रखे थे उसे डाल देंगे। और मैं दूसरी तरफ मेथी को ठंडे पानी में डाल के उसे कट करके रख लूँगी। और जो टमाटर के पेस्ट डाले हैं उसके बाद हम लोग इसके अंदर रेगुलर के मसाले डाल देंगे, जैसे कि रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अभी इसे ढक के हम लोग पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ दो काजू और वाटरमेलन के सीड्स को हम लोग पका के रखे तो उसके अंदर दही डाल के उसका पेस्ट बना के रख लेंगे। देखिए टमाटर पक चुका है। अभी इसके अंदर हम लोग जो काजू का और दही का पेस्ट बना के रखे थे उसे डाल देंगे। उसे डाल के अच्छे से मिला लेंगे सारे को। उसी जार में थोड़ा सा पानी डाल के इस पेस्ट में पानी डाल दूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा। उसे सारे को मिला के एक दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद हम लोग जो मेथी की सब्जी को हम लोग गर्म पानी में डाल के निकाल के ठंडे पानी में डाल के कट करके रखे थे उसे डाल देंगे। मैं यहाँ गरम मसाला मैगी का यूज़ कर रही हूँ। आप लोग आपके पास जो गरम मसाला है वो यूज़ कर सकते हो। उसे डाल के हम लोग पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद घर का मलाई, मैं दो स्पून घर का मलाई डाल रही हूँ। अगर आपके पास क्रीम है तो क्रीम डालिए।
डाल के इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। और पनीर लेके पनीर को हम लोग ग्रेट करके डालेंगे। ग्रेट करने के लिए भी हमें जहाँ मोटे होल्स होते हैं उस तरफ से ग्रेट करेंगे ताकि ये अच्छे से पीसेस पीसेस में लगे अपने हम लोगों को। सारे पनीर को ग्रेट करके डाल दूँगी। पनीर को ग्रेट करके डालने के बाद सारे को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप लोगों को ज़्यादा थिक लग रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल के अभी हम लोग इसे पकने के लिए रख देंगे। पनीर डालने के बाद ज़्यादा देर नहीं पकाना चाहिए। मैं इसे तीन से चार मिनट पकाऊंगी। थोड़ा सा चीनी डालेंगे, इससे स्वाद बढ़ता है। और मैं ये सलाद में लच्छा ऑनियन बना रही हूँ। लच्छा ऑनियन के लिए मैं राउंड लच्छा नहीं कट करी, लंबे साइज़ में कट करी हूँ। इसके अंदर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, चाट मसाला, नमक, तीन से चार ड्रॉप ऑयल और आधा नींबू डाल देंगे। दो चुटकी काली काला नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ऐसे आप लोग बना के रोटी के साथ खाइए, अच्छा बहुत ही टेस्टी लगेगा। अपना सब्जी भी रेडी हो चुका है। मैं यहाँ रोटी सेक लूँगी। मेरी बहू रोटी बेल रही है, मैं इसे सेक लूँगी। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और कल का और आज का वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। पहली बार देखने वाले सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। सब्सक्राइब के बाद जो बेल बटन होता है उसे प्रेस करिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको लोगों को अप टू डेट मिलते रहे। आप लोग हलवा, सब्जी और सलाद ज़रूर ट्राई करिए, आप लोगों को और आपके फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा। हमारा रोटी रेडी हो चुका है। चलिए मैं प्लेटिंग कर देती हूँ। आप लोग भी ट्राई करिए और मुझे बताइएगा कि आपको और आपके आपके फैमिली वालों को आज का डिनर कैसा लगा। तो चलिए फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Okay, bye.